हेलो डियर स्टूडेंट, मैं A K Bhardwaj PERFECT ACADEMY के परफेक्ट पैनल में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में मैं इंडियन ज्योग्राफी का थ्योरेटिकल क्लास करा रहा हूं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लास को। और एक चीज़ और कहेंगे कि जो भी इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं वो प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, वहाँ पर आपको प्रत्येक लेक्चर का थ्योरेटिकल क्लास के अलावा एमसीक्यू और टेस्ट दोनों मिलेगा। एमसीक्यू में एक्सप्लेनेशन साथ में करा रहा है, जबकि टेस्ट जो होगा उसमें रैपिड टेस्ट होगा, उसमें हम एक्सप्लेनेशन नहीं देंगे, केवल आंसर कराएंगे और उस टेस्ट को आप लोग भी साथ में बनाते जाइएगा। जैसे पेन पेपर लीजिएगा, क्वेश्चन हम वन पुट किए तो क्वेश्चन का वंस का आंसर आपको भी कॉपी में लिखते चले जाना है और जो हम आंसर देंगे उससे मिलाना है। लास्ट में देखिएगा कितना आपका सही हो रहा है गलत हो रहा है। तो हर टॉपिक के साथ हम ये करने जा रहे हैं। जैसे अभी टॉपिक आपको इंडियन ज्योग्राफी पढ़ा रहे हैं तो इसका एमसीक्यू आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा और तुरंत टेस्ट भी मिलेगा। तो आप लोग साथ में ये तीन चीज़ लगातार करिए तो आपको बहुत अच्छा एग्जाम का तैयारी हो जाएगा। तो आइए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। आइए देखते हैं स्क्रीन पे। अक्षांशीय दृष्टि से भारत की अवस्थिति उत्तरी गोलार्ध में है। यहाँ पर आपको जानना है उत्तरी गोलार्ध होता क्या है, इसके बारे में बताते हैं। तो एक्चुअल में क्या होता है उत्तरी गोलार्ध कि पृथ्वी को पृथ्वी को हम लोग दो काल्पनिक रेखा से विभाजित करते हैं। एक जो लेटी हुई रेखा है इसको हम लोग अक्षांश कहते हैं और जो खड़ी रेखा है इसको देशांतर कहते हैं। ये रेखा का क्या काम है, तो यह एक्चुअल में किसी भी स्थान का एक्चुअल लोकेशन को दर्शाता है। तो ये अक्षांश देशांतर ही किसी स्थान के एक्चुअल लोकेशन को दर्शाता है। तो भारत यहाँ पर है, इस कारण हम कहते हैं भारत उत्तरी गोलार्ध में है। अब गोलार्ध क्या होता है, तो पृथ्वी के आधे भाग को गोलार्ध कहते हैं। जैसे पृथ्वी अगर हम देखेंगे तो जीरो डिग्री अक्षांश इसको दो गोलार्धों में बांटता है, एक ऊपर वाले को नॉर्थ कहते हैं, नीचे वाले को साउथ कहते हैं। ऐसे जीरो डिग्री देशांतर जो है वह पृथ्वी को ईस्ट और वेस्ट में डिवाइड करता है। तो इसी आधार पर हम लोग कहें कि भारत अक्षांशीय दृष्टि से, अक्षांशीय दृष्टि से मतलब इस लेटा हुआ लाइन के हिसाब से भारत पूरी तरह उत्तरी गोलार्ध में है। परंतु यहाँ ध्यान रखिएगा कि ये पूरा आंसर नहीं है, इसके अलावा भी एक और आंसर होता है कि भारत एक्चुअल में यहाँ पर है। तो हम कह सकते हैं अक्षांशीय दृष्टि से भारत उत्तरी गोलार्ध में है, परंतु अक्षांश और देशांतर दोनों स्थिति में भारत उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि अक्षांशीय दृष्टि से पूछेगा तो ही हम बताएंगे उत्तरी गोलार्ध, परंतु अक्षांश और देशांतर ऐसे नहीं बोला, कुछ भी नहीं बोला कि भारत किस गोलार्ध में है, तो आपको उत्तर पूर्व लगाना है, यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट लगाना है। क्लियर है?
यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट लगाना है। भारत उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है, अगर केवल गोलार्ध बोला तो। अगर देशांतरीय दृष्टि से अगर बोलेगा तो भारत किस गोलार्ध में होगा? पूर्वी गोलार्ध में। क्लियर है? तो चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट कहता है उत्तरी गोलार्ध में है, जबकि देशांतरीय दृष्टि से यह पूर्वी गोलार्ध में। अभी जस्ट समझाए थे, अक्षांश का विस्तार, अक्षांशीय विस्तार भारत का छः सिक्स छः डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश है। अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूज होगा, सर दोनों में उत्तरी क्यों हो गया, भारत में क्या दक्षिणी नहीं है? तो बिल्कुल सही है, भारत में दक्षिणी अक्षांश नहीं पड़ता है। अक्षांश दक्षिण भारत होगा मगर भारत में दक्षिण अक्षांश नहीं होगा। अक्षांश क्या होता है? तो पृथ्वी पर ना देखा गया है, पृथ्वी के ऊपर वाला हिस्सा को उत्तरी अक्षांश और नीचे वाला हिस्सा को दक्षिणी अक्षांश कहेंगे। जब भारत ऑलरेडी यहाँ पर है तो भारत का हर चीज तो उत्तरी में होगा, दक्षिणी में तो होगा ही नहीं। तो यहाँ याद रखिएगा कि भारत पूरी तरह उत्तरी गोलार्ध में, इस कारण भारत का अक्षांशीय विस्तार, अगर हम भारत के मैप पर देखते हैं, ये भारत का मैप है, तो इसमें हम देखेंगे भारत एक्चुअल में ये भारत पूरा भारत नहीं हुआ, ये भारत की मुख्य भूमि है, यह मुख्य भूमि है। जब इसमें अंडमान निकोबार भी लगेगा तो अंडमान निकोबार थोड़ा सा नीचे चला जाता है, तो भारत का अंडमान निकोबार वाला हिस्सा छह डिग्री पर है, जबकि भारत की मुख्य भूमि का एक हिस्सा आठ डिग्री पर है। ध्यान रखिएगा, अभी मैप में आपको दिखाएंगे। तो भारत का अगर आपको मुख्य भूमि का अक्षांश विस्तार बोलेगा तो ये हो जाएगा आठ डिग्री चार मिनट, जबकि भारत का अक्षांश बोलेगा तो छह डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री। भारत में अंडमान निकोबार के साथ लेके बात करेंगे और भारत की मुख्य भूमि में अंडमान निकोबार को छोड़ देंगे। समझ में आ रहा है? नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं, जबकि देशांतरीय विस्तार, तो देशांतर आपको बताएं कि पृथ्वी पर खड़ी रेखा को हम लोग देशांतर कहते हैं। तो देशांतरीय विस्तार में जब भारत का मैप देखिएगा, ये रफ मैप बना रहे, आपको मैप अभी दिखाएंगे हम, देखिए। तो भारत का अक्षांशीय विस्तार तो ये लेटा हुआ लाइन, जबकि देशांतरीय विस्तार इसके बारे में बात कर रहा है, तो देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री से संतानवे डिग्री है। ध्यान रखिएगा, भारत का देशांतरीय विस्तार यहाँ पर लिखा हुआ है ना, अड़सठ डिग्री से संतानवे डिग्री। और एक्चुअल आप लोगों को एग्जाम में ना आप केवल मेन डाटा को याद रखिएगा, जैसे दिया है छः डिग्री से छः डिग्री चार मिनट, चार मिनट को नहीं याद करना है, छः डिग्री से लेकर सैंतीस डिग्री याद रखिए। अड़सठ डिग्री सात मिनट दिया है, उसको सात मिनट को नहीं याद रखना है, आपको अड़सठ से लेकर संतानवे, क्योंकि आपके ऑप्शन में रहेगा, ठीक है ना।
संतानवे डिग्री है, ठीक है ना। भारत का सबसे उत्तरतम बिंदु इंदिरा कॉल, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से आप डाटा आपको याद रखना है। इंदिरा कॉल जो जम्मू कश्मीर राज्य में है तथा दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट जो ग्रेट निकोबार, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह के ग्रेट निकोबार में है, यहां याद रखना है। अभी मैप में आपको दिखाएंगे। द्वीप का दक्षिणतम बिंदु यही है, दक्षिणतम बिंदु भारत का जो छह डिग्री चार मिनट पर है, जबकि भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु ये नहीं है। याद रखिएगा, भारत जब भी समुद्र में जाएगा तो दो अलग अलग भागों में बढ़ जाएगा, एक भारत के मुख्य भूमि कहलाएगा और एक भारत कहलाएगा, ठीक है ना। इंदिरा पॉइंट को हम लोग दो और नाम से जानते थे, एक को कहते हैं पिग्मेलियन पॉइंट और एक को कहते हैं पारस पॉइंट। तो आपको याद रखना है कि इंदिरा पॉइंट को हम लोग ब्रिटिश काल में पिग्मेलियन पॉइंट, जबकि मोरारजी देसाई की सरकार के समय हम इसको पारस पॉइंट कहते थे, आज इसको इंदिरा पॉइंट कहते हैं, ठीक है ना। आइए अब मैप में देखते हैं, आइए हम लोग देखते हैं मैप में। तो जैसे हम बताएं कि भारत का दक्षिणतम बिंदु जब भी भारत समुद्र में जाएगा तो दो भागों में बढ़ जाएगा, एक को हम लोग कहेंगे भारत की मुख्य भूमि, तो ये दिख रहा है आपको ये वाला हिस्सा, ये भारत की मुख्य भूमि है, भारत नहीं है। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु यहाँ पर आपको मिलेगा आठ डिग्री चार मिनट पर कन्याकुमारी, क्लियर है। यहाँ पर कन्याकुमारी में एक खाड़ी है जिसको कहते हैं कैमोरिन की खाड़ी, तो यही भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है, भारत का दक्षिणतम बिंदु नहीं है। अब भारत का दक्षिणतम बिंदु देखते हैं, तो भारत का दक्षिणतम बिंदु यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर इंदिरा पॉइंट दिख रहा है ना, यहाँ पर लिखा हुआ है छह डिग्री चार मिनट, तो ये इंदिरा पॉइंट जो है वह छह डिग्री छह डिग्री चार मिनट पर है। तो भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट है, परंतु भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट नहीं है। इसको और दो नाम से हम जाने थे, एक पिग्मेलियन और एक पारस, ये दो नाम से हम पिग्मेलियन पॉइंट को जाने थे, ठीक है ना। अब आते हैं उत्तरतम बिंदु देखते हैं, तो उत्तरतम बिंदु आपका आपका यहां पर है जम्मू कश्मीर में, यहां दिख रहा है सैंतीस डिग्री यहां पर दिख रहा है, तो यहीं पर बनिहाल दर्रे में स्थित जवाहर सुरंग है। जवाहर सुरंग कहां पर है? तो बनिहाल, बनिहाल दर्रे में जवाहर सुरंग है, वहीं पर स्थित इंदिरा कॉल, इंदिरा कॉल को हम लोग भारत का उत्तरतम बिंदु जानते हैं। यहां पर पूर्वी बिंदु तो नहीं लिखा हुआ है, मगर हम बता देते हैं आपको, नामचा बरवा, तो यहीं पर आपको मिलेगा वलांगू, जो भारत का पूर्वी बिंदु है। जबकि पश्चिमी बिंदु अगर हम लोग बात करेंगे, पश्चिमी बिंदु इधर चलते हैं, तो यहां पर है पश्चिमी बिंदु गुजरात के कच्छ की खाड़ी में, यहाँ पर राजहरा, राजहरा जो भारत का चौहद्दी। तो फिर से आपको रिपीट करा देते हैं, भारत के उत्तरतम बिंदु है आपको इंदिरा कॉल जो जम्मू कश्मीर में है, भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट है, जबकि भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कैमोरिन की खाड़ी है। भारत का पूर्वी बिंदु वलांगू है और भारत का पश्चिमी बिंदु राजहरा क्रिक है। तो इसको याद रखिएगा। आइए हम लोग नोट्स पर चलते हैं। छिहत्तर किलोमीटर दूर में है। माने भारत जो है तो भूमध्य रेखा आपको बताया तभी तो उत्तरतम होगा। भूमध्य रेखा ज़ीरो डिग्री है, भारत है छह डिग्री पर। तो भारत का भूमध्य रेखा से दूरी कितना है? तो आठ सौ छिहत्तर है। इसको याद रखिएगा, डाटा है। नेक्स्ट, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु, अभी जो उतना आप चिल्ला चिल्ला के बोल रहे थे कि भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु आठ डिग्री चार मिनट पर है, जो कन्याकुमारी में स्थित है, तमिलनाडु के कन्याकुमारी में। अगर खाड़ी दिया है तो इसको राज, हम लोग कैमोरिन की खाड़ी कहेंगे, ठीक है ना। भारत की लंबाई चौड़ाई के बारे में बात कर रहा है तो भारत स्क्रीन छोटा होने के कारण बन नहीं पा रहा है। तो ये जैसे भारत है तो भारत का कह रहा है कि पूरब से पश्चिम, भारत पूर्व से पश्चिम, यहाँ से यहाँ तक उनतीस सौ तैतीस किलोमीटर है। यहाँ से यहाँ उनतीस सौ तैंतीस, जबकि यहाँ से यहाँ देखेंगे तो बत्तीस सौ किलोमीटर है। तो ये आप याद रखिएगा। और लगभग हमेशा यहाँ पर डाटा अप्रोक्स डाटा लिया कीजिए, उनतीस सौ याद रखिएगा, तैंतीस नहीं याद रखिएगा, यहाँ बत्तीस सौ याद रखिएगा। आपको अप्रोक्स डाटा लेना है, बत्तीस सौ चौदह नहीं लेना है, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, आगे बढ़िएगा। भारत का कुल क्षेत्रफल, अगर हम भारत का कुल क्षेत्रफल देखें तो जैसे अगर भारत का जो मैप आपको बनाया है तो इसका पूरा सरफेस एरिया स्क्वायर फीट में, इधर एक किलोमीटर, इधर एक किलोमीटर, सब तरफ चारों तरफ से स्क्वायर फीट वर्ग किलोमीटर कहलाता है, ठीक है ना। तो ये कितना है, तो यह बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। यहाँ भी आपको बत्तीस लाख सतासी हजार याद रखना है, दो सौ तिरसठ नहीं याद रखना है, ठीक है ना। ये डाटा है जो विश्व के सातवां बड़ा देश है। अगर भारत का क्षेत्रफल में देखेंगे तो यह विश्व का सातवां बड़ा देश है। इससे बड़े आपको और छह हैं, तो वो भी यहाँ पर यादें कर लेते हैं हम लोग। तो इससे बड़े, तो यहाँ पर आपको एक ट्रिक देते हैं जिससे आपको याद हो जाएगा भारत से बड़े कौन-कौन से देश हैं। तो रुचि अब आई, ये ट्रिक को याद रखिएगा, तो इससे आपको भारत से बड़े सात देश और इसके बाद भारत के बाद अर्जेंटीना, यहाँ पर मान लीजिए कहाँ से आई रुचि, तो अर्जेंटीना से, तो ये याद रखिएगा ट्रिक। तो रूस से रूस सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? रूस। क से कनाडा, ची से चीन, आ से अमेरिका, ब से ब्राजील, आ से ऑस्ट्रेलिया और ई से इंडिया। तो ये आपको सात देश याद रखना है। तो फिर कर लीजिएगा, यहाँ पर स्क्रीन में छोटा स्क्रीन होने के कारण हम नहीं कर पा रहे पूरा चीज़, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पर बाउंड्री लाइन के बारे में बात भी कर रहा है। तो इसकी स्थलीय सीमा की लंबाई बाईस पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। जब भारत को हम देखेंगे मैप में, तो देखिए भारत को जब हम देखेंगे तो भारत दो आपको वर्गों में दिखेगा। एक इसका बाउंड्री ऊपर वाला हिस्सा आपको लगा हुआ है स्थल से, स्थलीय सीमा से लगा है, जबकि नीचे वाला सागरीय सीमा से लगा है। तो ऊपर वाला का बात कर रहा है, ऊपर वाला कितना है? 15,200 किलोमीटर इसका स्थलीय, ये लैंड बाउंड्री है, अभी मैप में आपको दिखाएंगे दिख जाएगा। नेक्स्ट है, जबकि सागर में इसका कितना है तो पचहत्तर सौ किलोमीटर, पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर में आप पचहत्तर सौ याद रखिएगा। ऊपर में स्थलीय सीमा कितना है? 15,200, जबकि सागरीय सीमा कितना है तो 7,516। अगर यहां पर जैसे हम सागर में जाएंगे तो आपको बताए थे दो भागों में बढ़ जाता है, एक भारत की मुख्य भूमि कहलाता है, तो ये इसका भारत की मुख्य भूमि का स्थलीय सीमा की लंबाई कितना है तो 6100 किलोमीटर। ये आपको याद रखना है कि यदि मुख्य भूमि बोला तो आंसर बदल जाएगा। जैसे अभी हम लोग हम लोग देखे थे ना कि दक्षिणतम बिंदु, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु हमको कैमोरिन की खाड़ी मिला था या कन्याकुमारी मिला था, जबकि भारत का दक्षिणतम बिंदु हमको इंदिरा पॉइंट मिला था। ऐसी भारत की मुख्य भूमि का समुद्री सीमा की लंबाई कितना है तो 6100 किलोमीटर, जबकि पूरा अगर हम देखा जाए भारत का तो 7500 किलोमीटर, आपको याद रखना है। नेक्स्ट डाटा है कि गुजरात की तटीय लंबाई सबसे अधिक है। सबसे बड़ा इसमें खासियत है कि गुजरात, आप जब भारत का मैप देखिएगा तो उसमें सबसे लंबी सीमा अगर बोलेगा, कुछ नहीं बोला, आपको बोला सबसे लंबी सीमा किसकी है तो सबसे लंबी सीमा राजस्थान की है। ध्यान रखिएगा, सबसे लंबी सीमा राजस्थान की है। परंतु जब समुद्री सीमा की बात करेगा तो सबसे लंबी सीमा हो जाएगा गुजरात का। क्लियर है? इसके साथ अगर गुजरात ऑप्शन में नहीं रहा तो आंध्र प्रदेश होगा। परंतु अगर राज्य का चर्चा क्वेश्चन में नहीं है, मान चले कि बोलेगा कि सबसे लंबी समुद्री सीमा किसकी है, भारत में सबसे लंबी समुद्री सीमा किसकी, यहाँ राज्य नहीं बोला है, तो याद रखिएगा अंडमान निकोबार होगा, क्योंकि अंडमान निकोबार केंद्र शासित प्रदेश है, उसको इसलिए उसको राज्य में शामिल नहीं करते हैं। तो आपको एकदम यहाँ पर ध्यान रखना है कि यदि राज्य का चर्चा नहीं किया है तो अंडमान निकोबार होगा, यदि राज्य का चर्चा किया है तो गुजरात होगा। समुद्र में यदि समुद्र नहीं बोलता है, स्थलीय बोलता है तो राजस्थान होगा। और सबसे लंबी स्थलीय सीमा वाला राज्य जिसका अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगता है तो पश्चिम बंगाल होगा। तो यहाँ तीन डाटा है जो पूरा कंफ्यूज कर देगा आपको। सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला राज्य कौन सा है तो ये आपका पश्चिम बंगाल होगा। सबसे लंबी सीमा स्थलीय सीमा किसकी है तो राजस्थान की होगी। और सबसे लंबी समुद्री सीमा वाला राज्य कौन होगा तो गुजरात। और सबसे लंबी समुद्री सीमा वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन होगा तो अंडमान निकोबार। और जहां राज्य का चर्चा नहीं होगा वहां पर अंडमान निकोबार आंसर हम देखेंगे, ठीक है ना। आइए इसको हम मैप पर देखते हैं, अब जितना अच्छी पढ़ें उसको मैप पर समझते हैं।
आइए स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा मैप। तो इसमें देखेंगे कि हमारे पास दो टाइप का, एक जो व्हाइट कलर का दिख रहा है ये सब स्थलीय बाउंड्री है, यहाँ से लेके स्थलीय बाउंड्री स्टार्ट हो जाता है और ये पूरा व्हाइट वाला स्थलीय बाउंड्री में आता है। क्लियर है? इसके लंबाई कितना है तो 15,200 किलोमीटर। आपको 15,000 किलोमीटर याद रखिएगा तो भी चलेगा। और नेक्स्ट ये वाला है आपका सागरीय बाउंड्री, ये जो वाटर दिख रहा है इसका बाउंड्री वाटरीय बाउंड्री है, सागर बाउंड्री कहते हैं। इसमें देखेंगे सबसे नंबर वन पर कौन है राज्य, तो गुजरात है। ध्यान रखिएगा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, गुजरात है। इस जबकि इसके बाद आता है आंध्र प्रदेश, यहाँ पर दिख रहा है नंबर, दूसरा नंबर में ये। अगर राज्य का चर्चा नहीं मिलेगा तो अंडमान निकोबार का समुद्री सीमा सबसे लंबा होगा, ये हम बताएँ। इसके साथ हम बताएँ कि अगर आपका स्थलीय सीमा सबसे लंबी किसकी है तो राजस्थान बोलिएगा। यदि आ, किस राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगने वाली सीमा सबसे लंबी है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगने वाली, तो ये पश्चिम बंगाल होगा। तो यहाँ आपको डाटा याद रखना पड़ेगा। यहाँ पर हम एक चीज़ और साथ में पढ़ा देते हैं आप लोगों को कि स्थलीय सीमा से भारत के सात देश लगते हैं। तो यहाँ ध्यान रखिएगा कि हो सकता है आगे मिले और नहीं मिलेगा तो अभी आपको यहाँ पर समझा देते हैं। तो यहाँ पर भारत के साथ सात ऊपर में सात देशों की पड़ोसी सीमा लगती है। तो ये देखिए आपको बड़ा मैप में समझाते हैं, दिख रहा है। तो यहाँ पर भारत के सात पड़ोसी देश में पहला है पाकिस्तान, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपसे पूछेगा भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लगती है, तो ये भी सवाल पूछता है। तो यहाँ पर साथ में पश्चिम बंगाल सबसे अधिक लंबा है, तो सबसे नंबर वन में पश्चिम बंगाल, सेकंड नंबर में इसका एक ट्रिक है, इसको याद रखिएगा, बचपन में एमबीए, तो ब से पश्चिम बंगाल, च से चीन, प से पाकिस्तान, न से नेपाल, म से म्यांमार, भ, भ से भूटान और अ से अफगानिस्तान। तो सबसे छोटी कौन सी है? अफगानिस्तान की, और सबसे बड़ी किसकी है? बांग्लादेश की। तो आपको याद रखना है। इसके साथ राज्य भी पूछा जाता है, तो आप मैप पर एक बार देखिएगा। हम क्वेश्चन सेशन में ये करवा रहे हैं, जो भी आप एमसीक्यू करवा रहे हैं ना, उसमें जैसे पूछता है कि पाकिस्तान से कौन कौन राज्य की सीमा लगती है, अफगानिस्तान से किस राज्य की सीमा लगती है, तो ये सब करा रहे हैं, तो यहाँ पर हम ज़्यादा चर्चा नहीं कर रहे। हाँ, कहता है भारत का प्रादेशिक जल सीमा बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रादेशिक जल सीमा 12 समुद्री नॉटिकल मील है। जैसे अभी हम लोग समुद्री सीमा के बारे में बात पढ़े हैं ना, तो यहाँ पर देखिएगा कि ये भारत का समुद्री जल सीमा है। तो ये जो जैसे तटीय सीमा होता है, जैसे भारत जहाँ आप कहीं पर समुद्र के किनारे खड़े हैं, जहाँ पर आपका पानी लग रहा है उसको तटीय सीमा कहते हैं। वहाँ से समुद्र के अंदर में 12 नॉटिकल मील, 12 नॉटिकल मील, ये नॉटिकल मील होता क्या है, तो समुद्र जैसे स्थल मंडल सीधा है, स्थल पर आप सीधा चलते हैं, परंतु समुद्र में वेव के कारण आपका दूरी बढ़ जाता है, तो डेढ़ किलोमीटर का एक नॉटिकल मील होता है। तो यहाँ पर याद रखिएगा 12 नॉटिकल मील, समुद्र में 12 समुद्री मील, वही नॉटिकल मील को हिंदी में समुद्री मील कहते हैं। इस क्षेत्र का उपयोग भारत को संपूर्ण अधिकार है, मतलब भारत का 12 समुद्री नॉटिकल मील तक पूर्ण अधिकार है। यहाँ पर आम लोगों का प्रवेश वर्जित है, आप भी जाइए, मछली पकड़िए, घूमिए, आराम से कुछ भी कर सकते हैं, वर्जित है। प्रदेश, जबकि प्रादेशिक जल सीमा आगे बढ़कर 24 नॉटिकल मील है। अब देखिएगा यहाँ से आगे सिविलियन जाने के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, विशेष परमिशन लेके यहाँ मछुआरा जा सकता है, मगर आम लोग टूरिस्ट करके नहीं जा सकते हैं। तो यहाँ पर ये 24 नॉटिकल मील तक संलग्न क्षेत्र कहलाता है। यही लिखा हुआ है कि तटीय सीमा से 24 नॉटिकल मील, यहाँ 12 हो गया और फिर 12 जोड़ दिए, 24 नॉटिकल मील को संलग्न क्षोभ मंडल या संलग्न क्षेत्र कहते हैं। इसके अलावा एक चीज और डाटा जानिएगा, इस क्षेत्र में भारत के राजकोषीय अधिकार, सीमा शुल्क से संबंधित अधिकार और स्वच्छता से संबंधित अधिकार तथा अप्रवासी कानून लागू करने का अधिकार प्राप्त है। इसके अलावा एक चीज और है, समुद्र में हम लोग 200 नॉटिकल मील तक जाएंगे, उसको अनन्य आर्थिक क्षेत्र कहते हैं। यहाँ याद रखिएगा कि यहाँ पर आपको 12 नॉटिकल मील तो आम सिविलियन के लिए है, यहाँ पर विशेष परमिशन लेकर आर्थिक दोहन कर सकते हैं, परंतु ये 12 नॉटिकल मील तक सरकार का संलग्न आर्थिक क्षेत्र है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 200 समुद्री नॉटिकल मील तक है, ठीक है ना, जिसमें इस क्षेत्र के अंतर्गत भारत खनिज संसाधन, सागरीय जल शक्ति एवं सागरीय जीवन आदि का सर्वेक्षण, दोहन आदि कर सकता है, जो सरकार कर सकता है। अब सभी आदमी को, सिविलियन को परमिशन नहीं है, सरकार उसको उस क्षेत्र का यूटिलाइज कर सकता है, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, हम फिर से समझा देते हैं क्या पढ़ाएं कि 12 समुद्र तट से, जब आप समुद्र के नीचे खड़े होइएगा तो समुद्र तट से 12 नॉटिकल मील को कहते हैं संलग्न क्षेत्र। उसके बाद प्रादेशिक जल सीमा कहते हैं। उसके बाद 24 नॉटिकल मील को कहते हैं हम लोग संलग्न क्षेत्र, और दो सौ नॉटिकल मील को कहते हैं संलग्न आर्थिक क्षेत्र। तो तीन डाटा है, एक प्रादेशिक क्षेत्र, भारत का प्रादेशिक क्षेत्र कितना है तो 12 नॉटिकल मील है। फिर संलग्न क्षेत्र कितना है तो 24 नॉटिकल मील है, और संलग्न आर्थिक क्षेत्र कितना है तो 200 नॉटिकल मील है। तीन डाटा है, तीनों को याद रखिएगा, ठीक है ना।
नेक्स्ट कहता है कर्क रेखा भारत के मध्य से आठ राज्यों से गुजरती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। हम यहाँ पर जो डिस्क्रिप्टिव करा रहे हैं इसके में अगर कुछ छूट भी जाता है तो आप टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि जो एमसीक्यू करा रहे हैं ना उसका एक्सप्लेनेशन बहुत काम का है। एक्सप्लेनेशन से हम पूरा डिटेल आपको बता दे रहे हैं। यहाँ देख रहे कह रहा है कि कर्क रेखा भारत के लगभग मध्य से गुजरती है और ये आठ राज्यों से गुजरती है। तो ये आठ राज्य आपको याद रखना है क्योंकि ये पूछा जाता है सवाल कि कर्क रेखा भारत के किस राज्य से नहीं गुजरती है, गुजरती है। तो यहाँ देखेंगे, सबसे पहले हम इसका एक ट्रिक दे देते हैं, बहुत फेमस ट्रिक है, सभी जानते होंगे, मित्र पर गमछा झाड़। तो इससे भी आपको याद हो जाएगा। मी से मिजोरम, ती से त्रिपुरा, प से पश्चिम बंगाल, र से राजस्थान, ग से गुजरात, म से मध्य प्रदेश, छ से छत्तीसगढ़ और झ से झारखंड। तो इस प्रकार आपको याद रखना है, मित्र पर गमछा झाड़ इन राज्यों से गुजरती है। अब आपको चार ऑप्शन में एक ऑप्शन देगा किससे नहीं गुजरती है, तो आपको ये मानक समय क्या होता है कि माना गया समय, स्टैंडर्ड टाइम इसको कहते हैं। समय एक्चुअल में तीन प्रकार का होता है। जब आप खड़े हैं और आपके ऊपर में सूर्य आ जाता है तो इसको स्थानीय समय कहते हैं। स्थानीय समय का निर्धारण सूर्य के प्रकाश द्वारा होता है। जब आपका प्रकाश नजर नहीं आएगा, आपका परछाई नजर नहीं आएगा, तो वह हमेशा बारह बजता है। परंतु भारत के विस्तार जब देखेंगे तो भारत बहुत फैला हुआ क्षेत्र है, तो इसमें जैसे आपको दिखाते हैं, मान चलिए एक आदमी अरुणाचल प्रदेश में यहाँ खड़ा है और एक आदमी यहाँ खड़ा है, तो दोनों का सूर्य का प्रकाश, तो यहाँ पर सूर्य आया तो इसका समय अलग होगा, इसका समय अलग होगा। तो ये विवाद, स्थानीय समय के विवाद होने के कारण भारत के मध्य से गुजरने वाली रेखा पर जब बारह बजेगा तो सभी के लिए मान्य हो जाएगा। मतलब जो इस रेखा पर साढ़े बिरासी डिग्री पर जो समय होगा वह इधर के लिए भी और इधर के लिए भी बाध्य होगा। तो इसी को कहते हैं मानक समय या स्टैंडर्ड टाइम। तो क्लियर है। इसके अलावा एक इंटरनेशनल टाइम होता है। जब हम पृथ्वी पर देखेंगे तो जैसे यहाँ पर स्थानीय समय में विवाद हो रहा है, अरुणाचल प्रदेश का समय अलग है, गुजरात का समय अलग है, स्थानीय समय, तो ये विवाद तो इंटरनेशनल स्तर पर भी होगा। तो हम लोग लंदन से गुजरने वाले, मतलब जीरो डिग्री पर जब जो समय होगा उसी से हम लोग प्लस माइनस करेंगे। पूर्व में रहने वाला को प्लस करेंगे और इधर रहने वाले को माइनस करेंगे, क्योंकि सूर्य उदय पूर्व से होता है तो इस कारण पूर्व में प्लस करेंगे और इधर माइनस करेंगे। जब भारत को देखेंगे इंटरनेशनल टाइम से तो भारत साढ़े घंटे साढ़े पाँच घंटा पूर्व है, मतलब भारत का समय जो I S T है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, वह जी एम टी, इसको जी एम टी कहते हैं, ग्रीनविच मैरीटाइम टाइम, इससे कितना घंटा पूर्व है? तो ये आपका साढ़े पाँच घंटा है। तो समय कितने प्रकार के? तीन प्रकार के, स्थानीय समय, मानक समय और अंतर्राष्ट्रीय समय। क्लियर है? तो ये कह रहा है कि भारत का जो स्थानीय समय है वह साढ़े भारत का मानक समय, स्थानीय समय तो बताएँ, सूर्य के साथ निर्धारित होता है, जबकि भारत का मानक समय साढ़े बिरासी डिग्री मतलब मध्य से साढ़े बिरासी डिग्री अभी मैप में दिखाएँगे आपको तो साढ़े बिरासी डिग्री को माना जाता है। यह उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर, यहाँ पर नैनी छूट गया है तो उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर के नैनी में को स्टैंडर्ड टाइम जोन माना जाता है मतलब स्टैंडर्ड टाइम प्लेस माना जाता है। जैसे हम लोग अंतर्राष्ट्रीय समय के बारे में बात करेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय में लंदन के ग्रीनविच वेधशाला को हम लोग वहाँ का मेन टाइम पॉइंट जानते हैं। उसी प्रकार उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में नैनी जो है उसको हम लोग टाइम पॉइंट मानते हैं। क्लियर है? जो इलाहाबाद में बोला जाता है, मिर्जापुर में बोला जाता है, आपको जो मन करता है वो बोलेगा। तो अभी बताएँ कि भारतीय मानक समय इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो है वह जीएमटी से साढ़े पाँच घंटा पूर्व है। इसको याद रखना है। लाइन को खींच देते हैं। तो ये देखिएगा, एक चीज़ और पूछा जाता है कि साढ़े बिरासी डिग्री किन किन राज्यों से गुजरता है, तो आपको यहाँ पर याद रखना उत्तर प्रदेश से गुजरता है और छत्तीसगढ़ से गुजरता है, उड़ीसा से गुजरता है, आंध्र प्रदेश से गुजरता है और मध्य प्रदेश भी लग रहा है, मगर यहाँ पर इसमें लग रहा है, मगर यहाँ पर आपका आंसर नहीं है, मध्य प्रदेश से नहीं गुजरेगा क्योंकि ये थोड़ा सा इधर गुजरेगा तो यहाँ मध्य प्रदेश छूट जाता है, ठीक है ना। तो मध्य प्रदेश से नहीं गुजरता है, उत्तर प्रदेश से गुजरता है, छत्तीसगढ़ से गुजरता है, उड़ीसा से गुजरता है और आंध्र प्रदेश से गुजरता है। ये चार राज्य से गुजरता है। जैसे हम कर्क रेखा गुजारे थे वैसे इसको भी याद रखिएगा। आइए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। तो कह रहा है प्रशासनिक संगठन वर्तमान में भारत के यहाँ अट्ठाईस से इसको काट दिएगा, उनतीस हो गया है। भारत में कितने राज्य हैं? उनतीस थे, वो भी अब गलत हो गया, अब उनतीस नहीं अट्ठाईस, बिल्कुल अट्ठाईस हो गया। और यहाँ पर ये बढ़ गया, जो पहले जम्मू कश्मीर था ना, उसको केंद्र शासित प्रदेश में परिवर्तित कर दिया गया, दो केंद्र शासित, मतलब अट्ठाईस राज्य और नौ केंद्र शासित प्रदेश फिर से हो गया, ठीक है ना। बीच में हम लोग देखेंगे पढ़ते थे उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश, परंतु उनतीस राज्य में एक जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में दो भागों में बांट दिया गया, लद्दाख और जम्मू। तो दो केंद्र शासित प्रदेश बढ़ जाएँगे और एक राज्य फिर से घट जाएगा, तो यहाँ पर अट्ठाईस ही हो जाएगा, ठीक है ना। क्षेत्रफल की दृष्टि से चार बड़े राज्य में आप जब एमसीक्यू करिएगा तो उसमें हम मैप के साथ दिखाए हैं, तो पहला है राजस्थान, दूसरा है मध्य प्रदेश, तीसरा है महाराष्ट्र और चौथा यहाँ ये भी बदल गया है उत्तर प्रदेश है, क्योंकि आंध्र प्रदेश को तोड़ के तेलंगाना बना दिया गया, ठीक है ना। नेक्स्ट है पौंडीचेरी एक केंद्र शासित प्रदेश है जिसका फैलाव तीन राज्यों में है। ये सब चीज़ हम करवाए हैं आपको एमसीक्यू में, तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा जब तमिलनाडु की बात करेंगे, तमिलनाडु एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है, टोटल केंद्र शासित प्रदेश कितना है, टोटल नौ है, जिसमें पौंडीचेरी एक है जिसका आंध्र प्रदेश में स्थित भूभाग को कहते हैं यमन, जबकि तमिलनाडु वाले भूभाग को कहते हैं करिकाल और केरल वाले भाग को कहते हैं माहे। तो आपको याद रखना है, और इन सब का मुख्यालय यहीं पौंडीचेरी जो तमिलनाडु के सीमा पास है, तो वहाँ मुख्यालय बनाया गया है इन सभी का। तो एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश है जो तीन भागों में बटा हुआ है, ये तीन राज्यों में फैला हुआ है।
आइए इसको भी पढ़ लेते हैं हम लोग। तो यही चीज़ जो अभी आपको बताएँ वही लिखा हुआ है। पौंडीचेरी मुख्य तमिलनाडु की सीमा पर अवस्थित है। इसका तमिलनाडु वाले सीमा पर अवस्थित भाग को करिकाल, आंध्र प्रदेश वाले भाग को आंध्र प्रदेश की सीमा में यहाँ पर लिखा नहीं, यहाँ यमन यमन और जबकि केरल वाले सीमा को माहे कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अभी दिखाएंगे भी। अंडमान निकोबार भारत में दो द्वीप समूह हैं, एक अंडमान निकोबार द्वीप समूह है और एक लक्षद्वीप समूह है। लक्षद्वीप समूह को प्रवाल निर्मित द्वीप माना जाता है, जबकि अंडमान निकोबार को विवर्तनिक द्वीप माना जाता है। जब द्वीप आपको फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ाएंगे तो हम बताएंगे डिटेल के कितने प्रकार के द्वीप का निर्माण होता है, किस किस प्रकार के होता है। तो यहाँ पर सिंपल केवल डाटा जानिए। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी कहाँ है? पोर्ट ब्लेयर, जो साउथ अंडमान, जो दक्षिणी अंडमान द्वीप पर स्थित है। ये पूछा जाता है कि पोर्ट ब्लेयर किस द्वीप पर स्थित है, तो दक्षिणी अंडमान। और एक चीज़ और यहाँ पर एक्स्ट्रा जानकारी रखिएगा कि दक्षिणी अंडमान जो है, साउथ अंडमान जो है, वो अंडमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है। क्लियर है। बैरिंग द्वीप भारत का एकमात्र जागृत या सक्रिय ज्वालामुखी वाला द्वीप है। अंडमान निकोबार में स्थित बैरिंग द्वीप है जो है वह भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। अभी सब मैप आप मिलेगा, इसलिए आप टेंशन मत लीजिए। नारकोंडम द्वीप यह उत्तर अंडमान में स्थित एक ज्वालामुखी है जो अभी मृत है, मतलब सुसुप्त ज्वालामुखी, खत्म हो चुका है। दस डिग्री चैनल इंपॉर्टेंट है, दस डिग्री चैनल जो है वह अंडमान और निकोबार को विभाजित करती है। जब अंडमान निकोबार का मैप आप देखिएगा तो यहाँ पर दस डिग्री चैनल जो है वह अंडमान निकोबार को विभाजित करती है। जबकि कोको स्टेट जो है वह म्यांमार, म्यांमार और उत्तरी अंडमान को विभाजित करता है। ग्रैंड चैनल जो है वह निकोबार और सुमात्रा, जब भारत का मैप देखिएगा तो सुमात्रा नीचे में है, वहां पर यह सुमात्रा को विभाजित करती है। यहीं पर आपको मलक्का जल संधि भी मिलेगा, तो उसको भी देख लेंगे हम लोग। नेक्स्ट है आठ डिग्री चैनल उत्तरी मिनिकाय तथा मालदीव को विभाजित करती है। जब हम बताए थे भारत में दो प्रकार का द्वीप है, एक लक्षद्वीप समूह और एक अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तो यहाँ पर लक्षद्वीप समूह जो है उसको आठ डिग्री चैनल मालदीव से विभाजित करती है। मिनिकाय द्वीप लक्षद्वीप का ही एक भाग है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नौ डिग्री चैनल मिनिकाय द्वीप को लक्षद्वीप से अलग करता है, जबकि अदन ब्रिज तमिलनाडु एवं श्रीलंका के मध्य, अदन ब्रिज जिसको राम सेतु भी कहते हैं हम लोग, वह कहाँ पर है? तो यह तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य में है। पंबन द्वीप अदन ब्रिज का ही हिस्सा है जो भारत का सबसे दक्षिणतम छोर है, मतलब इसके बाद श्रीलंका का टेरिटरी चालू हो जाता है, तो भारत का दक्षिण जाएगा तो अदन पम, पंबन द्वीप जाएगा, ठीक है ना। थोड़ा सा मैप को हम छोटा करते हैं, तो पंबन द्वीप कहाँ पर है? तो पंबन द्वीप रामेश्वरम पंबन द्वीप पर ही अवस्थित है। सबसे इंपॉर्टेंट कि पंबन द्वीप पर ही रामेश्वरम मंदिर राम द्वारा बनाया गया था जब श्रीलंका वो जा रहे थे तो ठीक है ना। अदन ब्रिज के उत्तर में पाक की खाड़ी एवं दक्षिण में मनार की खाड़ी है, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर है। अदन ब्रिज जब देखिएगा तो इसके उत्तर में अदन ब्रिज भारत यहाँ है, श्रीलंका यहाँ है, तो इसके उत्तर वाला हिस्सा को पाक की खाड़ी जबकि नीचे वाला को मनार की खाड़ी कहते हैं। और यही दोनों मिलाने वाला रेखा को हम पाक जल संधि के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है भारतीय सीमा। भारतीय सीमा में कुछ डाटा ही याद रखिएगा। तो भारत के कितने पड़ोसी आपको बता चुके हैं, तो भारत के कुल हम लोग पास सात पड़ोसी देश मिले हैं। तो उसका अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके साथ कौन लगता है और कौन सा देश है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको याद रखेंगे। तो बताए थे सबसे पहले आपको ट्रिक याद कराए थे ना बचपन में एमबीए, तो सबसे बड़ा भारत के साथ सीमा लगने वाला देश कौन सा है? तो बांग्लादेश। बांग्लादेश से कितने राज्य की सीमा लगती है? तो पाँच राज्यों को। तो याद रखना आपको, पश्चिम बंगाल की सीमा लगेगा, आसाम की सीमा लगेगा, मेघालय की सीमा लगेगा, त्रिपुरा का लगेगा, मिजोरम का लगेगा, ये सभी का लगेगा। इसके पहले वाला का मैप नहीं कराया तो मैप करवा देते हैं पहले आपको। दक्षिण में जो है वह राम सेतु मिलेगा। ये देखिए श्रीलंका, यहाँ श्रीलंका का टेरिटरी बढ़ रहा है और यहाँ भारत का टेरिटरी है। यही अदन ब्रिज है जहाँ रामेश्वरम मंदिर है, यहाँ दिख रहा है। और एक चीज और जानिएगा, यहाँ धनुष कौड़ी, हाँ ये भारत का माने श्रीलंका की ओर जाने में सबसे दक्षिणतम छोर या अंतिम छोर कौन सा है? तो धनुष कौड़ी है। धनुष कौड़ी को अंतिम छोर माना जाता है जो भारत का है। इसके बाद आपका ये ये जो हिस्सा है इसको पाक जल संधि कहते हैं, पाक जल संधि कहते हैं। और इधर श्रीलंका का हिस्सा चालू हो जाता है। और ये पंबन द्वीप भारत में रामेश्वरम मंदिर यहीं पर बनाया गया है, ठीक है ना। नेक्स्ट आपको एक और मैप दिखाते हैं। इसका ऊपर में हम बताए थे आपको कोको जल्दी बड़ा करके दिखा देंगे। तो सबसे ऊपर में हमको मिलेगा, यहाँ से म्यांमार चालू हो जाता है, तो यहाँ पर एक कोको जल संधि हमको मिलेगा, सबसे ऊपर में है कोको जल संधि, और सबसे नीचे में दक्षिणी दक्षिणतम बिंदु जो है वह ग्रेट निकोबार में स्थित है। चलिए मैप को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं हम। तो सबसे भारत को म्यांमार से अलग करता है। और अंडमान निकोबार का सबसे उत्तरतम द्वीप कौन सा है? तो लैंड फॉक द्वीप है। यहाँ पर दिख रहा है आपको लैंड फॉक द्वीप भारत का या अंडमान निकोबार का सबसे उत्तरतम द्वीप है। इसके साथ भी बताए थे कि आपको साउथ अंडमान, साउथ अंडमान और थोड़ा सा नीचे चलना पड़ेगा, साउथ अंडमान जो है वह अंडमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है। यहाँ पर आपको देखिएगा ये साउथ अंडमान दिख रहा है, यहीं पर पोर्ट ब्लेयर स्थित है। तो साउथ अंडमान ये अंडमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है और यहीं पर इसकी राजधानी है जो पोर्ट ब्लेयर स्थित है। इसके साथ आपको बैरन द्वीप के बैरन ज्वालामुखी के बारे में बताए हैं। तो ये देखिए यहाँ पर दिख रहा है आपको बैरन आइलैंड कहाँ पर है, तो ये क्या है, तो भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। इसके साथ आपको बताया थे डक्कन पास, डक्कन पास याद रखिएगा बहुत फेमस है। ये डक्कन पास क्या है, तो साउथ अंडमान, ये साउथ अंडमान दिख रहा है और लिटिल अंडमान को विभाजित करता है डक्कन पास, जबकि 10 डिग्री चैनल, डक्कन पास और 10 डिग्री चैनल में बहुत स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। तो जो 10 डिग्री चैनल जो है वह पूरा अंडमान और निकोबार को विभाजित करता है, वह लिटिल अंडमान एवं कार निकोबार के मध्य में है। तो आपको याद रखना 10 डिग्री चैनल अंडमान निकोबार को विभाजित करता है, परंतु डक्कन पास अंडमान निकोबार को विभाजित नहीं करता है, वो अंडमान के लिटिल अंडमान और साउथ अंडमान को विभाजित करता है। यहाँ एकदम दिमाग में बैठाइए, डक्कन पास लिटिल अंडमान एवं साउथ अंडमान को विभाजित करेगा, जबकि 10 डिग्री चैनल जो है वह अंडमान निकोबार को विभाजित करता है, जिसमें अंडमान का सबसे दक्षिणतम छोर आता है लिटिल अंडमान और निकोबार का सबसे उत्तरतम छोर आएगा कार निकोबार। तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपको कुछ और चैनल बताए हैं, देखिए दो चैनल आपको और बताए हैं, तो एक आठ डिग्री चैनल और एक नौ डिग्री चैनल। तो नौ आठ डिग्री चैनल ये दिख रहा है ना आपको, ये आठ डिग्री चैनल एक्चुअल में लक्षद्वीप, यहाँ पर आपको लक्षद्वीप समूह दिख रहा है और यहाँ मालदीव समूह, इन दोनों के बीच में आठ डिग्री चैनल है। परंतु लक्षद्वीप के पास ही एक द्वीप है जिसका नाम है मिनिकाय है। तो लक्षद्वीप और लक्षद्वीप और मिनिकाय को विभाजित करता है नौ डिग्री चैनल। तो तीन डिग्री आपको मिला है, एक आठ डिग्री चैनल मालदीव और लक्षद्वीप के बीच में है, नौ डिग्री चैनल मिनिकाय एवं लक्षद्वीप के बीच में है, जबकि दस डिग्री चैनल अंडमान एवं निकोबार के बीच में है। ये याद रखना आपको। आइए हम लोग आगे नोट्स पढ़ते हैं। बता रहे थे तो आपको बताएं कि, और ये सब मैप में दिखाएंगे इसलिए टेंशन मत लीजिएगा। सबसे पहले हम बताएं कि बांग्लादेश सबसे बड़ा लंबी सीमा किसकी है, तो बांग्लादेश की है। इसके पांच राज्य से लगती है, तो वो मैप आपको करवा देंगे। दूसरा है उसके बाद चीन, आपको ये बता चुके हैं। तीसरा है पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार और भूटान, इस सबको हम लोग मैप में देखेंगे, ठीक है ना। भारत के सत्रह राज्य पड़ोसी देश के स्थलीय सीमा से लगे हैं। यहाँ सत्रह की जगह आप सोलह कर दीजिएगा, क्योंकि हम लोग जाने जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बन गया तो ये हट जाएगा। तो सत्रह सोलह राज्य स्थलीय सीमा से लगे हैं। रेड क्लिफ, यहाँ अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात कर रहा है, रेड क्लिफ याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। रेड क्लिफ भारत और पाकिस्तान के मध्य एवं भारत एवं बांग्लादेश के बीच की सीमा रेखा है। बांग्लादेश के साथ भी जो सीमा, एक्चुअल में रेड क्लिफ जब भारत का बंटवारा हो रहा था तो जो पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान का विभाजन यही रेड क्लिफ महोदय किए थे। इस कारण इन दोनों को रेड क्लिफ रेखा कहते हैं, जो बांग्ला भारत और बांग्लादेश के बीच में भी है और भारत और पाकिस्तान के बीच में भी है अंतर्राष्ट्रीय सीमा। नेक्स्ट मैकमोहन याद रखिएगा, यह अरुणाचल प्रदेश में है, ये भारत और चीन के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। जबकि डुरंड भारत से कोई मतलब नहीं है, जब भारत और पाकिस्तान एक साथ था तो डुरंड रेखा खींचा गया था भारत और अफगानिस्तान के मध्य, परंतु यह भारत और पाकिस्तान के बंटवारा होने के बाद ये पाकिस्तान के साथ लग गया है, ठीक है ना। इसके साथ आप लोग देखिएगा सियाचिन, भारत और पाकिस्तान के मध्य जो विवाद है उसके बारे में लोग चर्चा करते हैं। तो सियाचिन ग्लेशियर उन्नीस सौ चौरासी, नाइनटीन एटी फोर में भारत ने सियाचिन पर दोबारा कब्जा कर लिया। ए, ए, करने के लिए ऑपरेशन मेघदूत चलाए थे। याद रखिए, मेघदूत, ऑपरेशन मेघदूत के द्वारा ही सियाचिन ग्लेशियर पर भारत का अधिकार हो पाया था। इसके पहले यह पाकिस्तान के पास था, पाकिस्तान इस पर कब्जा किया हुआ था, ठीक है ना। इसके पास काराकोरम हाई, हाईवे, जो काराकोरम जो पाकिस्तान एवं चीन को जोड़ती है। सियाचिन संसार का सबसे ऊंचा युद्ध स्थल है, हम जान भी रहे हैं। नेक्स्ट, कच्छ के रन का विवाद गुजरात में है। ये कच्छ का रन कहाँ पर है? तो भारत, जब हम गुजरात को देखेंगे यहाँ लास्ट वाला, तो यहाँ पर कच्छ का रन है, जिसमें समुद्र के जल के प्रवेश के कारण ये सीमा निर्धारित नहीं हो पाता है, तो ये विवाद अभी चल ही रहा है। सर क्रीक विवाद गुजरात में क्रिक रेखा पर ही है। कच्छ का रन भी वहीं विवादित है और क्रिक रेखा का विवाद भी यही है, वहीं पर है, वही सर क्रिक वाले हिस्सा में। इसमें पाकिस्तान 24 डिग्री देशांतर की मांग करता है, ठीक है ना, तो आपको याद रखिएगा। एक्चुअल में है कहाँ, जब हम भारत के जम्मू कश्मीर में जाएंगे, जम्मू कश्मीर वाले हिस्से में ये, तो सबसे पहले तो एक सिंधु नदी यहाँ मिलेगा, उसके बाद झेलम मिलेगा। झेलम की एक सहायक नदी है जिसका नाम है कृष्ण गंगा। तो कृष्ण गंगा पर जब भी भारत डैम बनाता है या बांध बनाता है तो इसको लेकर पाकिस्तान और भारत के मध्य में विवाद उत्पन्न हो जाता है। फिर नीमो बैराज वहीं जम्मू सिंधु नदी पर है जम्मू कश्मीर में, और बगलिहार परियोजना चिनाब नदी पर है जो भी जम्मू कश्मीर में है। इन तीनों विवाद के कारण लगातार विवाद उत्पन्न हो रहा था। तो भारत और चीन के मध्य, भारत और पाकिस्तान के मध्य 1960 में एक सिंधु जल समझौता हुआ। तो आपको नदी वाला में हम इस पोर्शन को कराएंगे। यहाँ पर थोड़ा सा मैप देख लीजिए कहाँ पर है एक्चुअल में। ये आइए स्क्रीन पर आपको जम्मू कश्मीर दिख रहा होगा, तो ये देख रहे हैं ये सिंधु नदी है, ये जो ब्लू वाला ये वाला जो हिस्सा है ना ये सिंधु नदी है। यहाँ पर एक और नदी है जिसका नाम है झेलम। देखिए ये झेलम नदी जा रहा है और इसकी एक सहायक नदी देखिए ये कृष्ण गंगा है। तो यहीं पर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और भारत के मध्य ये कृष्ण गंगा नदी पर एक बांध बनाया जा रहा है जिसको लेकर विवाद चल रहा है। तो इसी को कहते हैं कृष्ण गंगा प्रोजेक्ट। देखिए यहाँ पर लिखा भी है, हम इसको हटाते हैं तो देख रहे हैं कृष्ण गंगा प्रोजेक्ट लिखा हुआ है। तो ये कृष्ण गंगा नदी कहाँ पर है? तो झेलम की सहायक नदी है जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और जम्मू कश्मीर के मध्य भारत सरकार और पाकिस्तान सरकार के मध्य विवाद है। नेक्स्ट है बगलिहाल परियोजना। ये देख रहे हैं चिनाब नदी, ये चिनाब नदी है, यहाँ पर बगलिहाल परियोजना चल रहा है। तो ये दो विवाद बहुत इंपॉर्टेंट है। कृष्ण गंगा नदी किसकी सहायक नदी है ये याद रखना, और किस बगलिहाल परियोजना किस नदी पर है ये याद रखना आपको।
अन्य देशों के साथ भारत का संबंध देख लेते हैं। तो भारत नेपाल पंचेश्वर परियोजना चला रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट पंचेश्वर परियोजना है जो काली नदी पर चल रही है। वो कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में आप देखिएगा, ये परियोजना उत्तर प्रदेश में चल रहा है, ठीक है ना। इसका मुख्य रूप बाढ़ को नियंत्रित करना है। भारत और भूटान भूटान के मध्य जो विद्युत परियोजना चलाई जा रही है उसका नाम है ताला, चुमखा और कुर, कुरचू। ये किसके साथ परियोजना है? तो भारत और भूटान के बीच में। तीस्ता जल बंटवारे को लेकर भारत और बंगाल के बीच में विवाद है। नेक्स्ट, तीन बीघा गलियारा भारत और बांग्लादेश से संबंधित है। भारत और श्रीलंका के बीच सबसे नज़दीकी बिंदु धनुषकोडी, जो आपको मैप पर दिखाए ही है। भारत और श्रीलंका के बीच पुल काटने के लिए पचौरी, आर के पचौरी समिति का गठन किया जाता है। जो रा, राम सेतु ब्रिज है ना, उसको काटने के लिए आ, आने जाने का अवरुद्ध हो उत्पन्न हो रहा था, तो उसको काटने के लिए पचौरी समिति की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था। नेक्स्ट है, देखिएगा, कच्चा सीबू द्वीप को लेकर भारत और श्रीलंका के मध्य में विवाद चल रहा है। तो यहाँ तक आपको ये इतना आज का पहला चैप्टर सामान्य परिचय में हम दिए, बाकी हम डिटेल अलग अलग टॉपिक में पढ़ाते रहेंगे। जैसे अगला टॉपिक हम फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ाएंगे, इंडिया का ही फिजिकल ज्योग्राफी। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको जो नोट्स पढ़ा रहे हैं ना, इसका टेस्ट और एमसीक्यू जरूर लीजिएगा। अभी हम अभी एमसीक्यू अपलोड कर रहे हैं, उसके बाद टेस्ट चालू करेंगे, रैपिड टेस्ट होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपको खुद का इवेलुएट करना है, इवेलुएशन करना है कि हम कितना समझ पा रहे हैं और कितना आंसर को अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, ठीक है ना। तो हम बहुत जल्दी लाने वाले हैं। चलिए, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।